जम्मू में इंटरनेशनल बार्डर के करीब ड्यूटी पर तैनात बीए साइफ के एक जवान ने अफसरों पर संगीन आरोप लगाया है। उसका आरोप है कि बीए साइफ जवानों को घटिया खाना दिया जा रहा है। उसने एभी इलजाम लगाया है कि अफसर राशन को वाजार में बेच देते हैं। उस जवान ने थ्री वीडियो बनाए जो सोशल मीडिया पर वायरल हो गए है। इस जवान ने पीएम मोदी से अपील की है कि वो पूरे मामले की जाच कराए। सोशल मीडिया पर वायरल इन वीडियो को अब तक करीब साढ़े फैल लाख लोग देख चुके हैं। इनकी सच्चाई का दावा आज तक नहीं करता है। लेकिन सरकार ने इस मामले को गंभीरता से लिया है और जाच का भरोसा गया है। वायरल वीडियो पर ग्रे मंत्री राजनात सिंग ने फ्वीट किया है। उन्होंने ग्रे सच्चिल को जाच का आदेश गया है। बिये साइफ से रिपोर्ट तलब की गई है। जवान के वीडियो पर केंद्रिये ग्रेह राज्ये मंत्री किरन विजीजु ने कहा कि मामले को गंभीरता से लिया जा रहा है। लेकिन सीमा पर अपनी नेमे त्यात्रा के दोरान मैंने जवानों के बीच सब कुछ सही पाया था। बीए सैफ जवान ने अपने अधिकारियों पर आरोप लगाते हुए कहा कि कई बार भूखा रखा जाता है। वीडियो में जवान बता रहा है कि वो किस हालात में काम करते हैं। जवान भूखे पेटर हुते हैं। दाल में सिर्फ हल्दी इन्मत होता है। जवान कह रहा है कि भारत सरकार सब देती है, वहां से सब कुछ आता है। लेकिन अधिकारी कुछ नहीं देते। जवानों को नाश्ते में सिर्फ चाय और जले हुए पराठे मिलते हैं।